आज की video में हम जानेंगे CRP test के बारे में। CRP test क्या है, क्यों कराया जाता है, किस बीमारी का पता लगता है और इसमें डॉक्टरों द्वारा किस तरह की मेडिकेशंस दी जाती है, इसी के बारे में आज की ये video होने वाली है। तो आपने बिना स्किप किए इस video को एंड तक देखना है। और अगर आपको ये video अच्छा लगता है तो आप video को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के video स्टार्ट कर लेते हैं। CRP C reactive protein test एक ब्लड टेस्ट होता है जो बॉडी में इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन के प्रेजेंस को मेज़र करता है। CRP एक प्रोटीन है जो लिवर से प्रोड्यूस होता है और इन्फ्लामेशन के रिस्पॉन्स में उसकी लेवल्स बढ़ जाती है। इस टेस्ट से डॉक्टर को ये पता लगता है बॉडी में इन्फ्लामेशन है या नहीं, बॉडी के किसी हिस्से में सूजन तो नहीं आ गई है, इन्फ्लामेशन तो नहीं आ गई है और उसकी सीवियरिटी क्या है। इस चीज़ को चेक करने के लिए CRP test कराया जाता है। और इसके अलावा इन्फेक्शन या ऑटो इम्यून डिसीज़, मतलब कि बॉडी में किसी तरह का कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन तो नहीं हो गया है, इस चीज़ को चेक करने के लिए भी ये टेस्ट कराया जाता है। और ऑटो इम्यून डिसीज़ ये वो कंडीशन होती है जिसमें ऑटो इम्यून सिस्टम अपने आप ही शरीर के टिश्यूज़ को खाना पीना शुरू कर देता है, उन पर अटैक करना शुरू कर देता है। तो ऐसे में भी डॉक्टर द्वारा CRP test कराया जाता है। और क्रोनिक कंडीशन के डायग्नोसिस और मॉनिटरिंग के लिए भी इस टेस्ट को कराया जाता है। और ये टेस्ट होता कैसे है इसे भी जानना ज़रूरी है। सिंपली थोड़ा सा ब्लड लेना होता है, हमारी नसों से थोड़ा सा ब्लड लेना होता है, उसके बाद ये ब्लड लैब द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है। नॉर्मल जो CRP की रेंज होती है वो जीरो से सिक्स के बीच होती है। इसके बीच अगर होता है तो CRP हमारा नॉर्मल है। अगर इससे ऊपर हो जाता है, सिक्स से ऊपर हो जाता है, लाइक दस, बीस, तीस या पचास, सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, इस तरह से बढ़ जाता है, तो जितना ज़्यादा ये बढ़ जाता है उतना ज़्यादा हमारी बॉडी में इन्फेक्शन हो गया है। तो इस चीज़ को देखने के लिए CRP ब्लड टेस्ट कराया जाता है अकॉर्डिंग टू लैब। और इसकी मेडिकेशंस की बात की जाए तो इसमें कुछ एंटीबायोटिक्स दवाइयाँ डॉक्टरों द्वारा दी जाती है, जैसे एमिकासिन इंजेक्शन। एमिकासिन इंजेक्शन आपको मिकासिन के नाम से मार्केट में मिल जाएगा और ये इंजेक्शन 15 एम जी पर के जी के हिसाब से लगाया जाता है। मान लीजिए किसी को आपने ये इंजेक्शन लगाना है तो उसका वेट जितना है उसको आप 15 एम जी से कैलकुलेट कर सकते हैं, जितनी डोज आएगी उसे आप पेशेंट को लगा सकते हैं। दूसरा, इसमें टेजोमैक इंजेक्शन दिया जाता है। इसके अंदर आपको पाइपेरासिलिन और टेजोबैक्टम देखने को मिल जाएगा। ये इंजेक्शन 100 एम जी पर के जी के हिसाब से लगाया जाता है। मान लीजिए किसी पेशेंट का 20 किलो वजन है या 40 किलो वजन है तो आप उसको 20 इंटू सौ या फिर चालीस इंटू सौ इस तरह से कैलकुलेट करके लगा सकते हैं। और तीसरा, इसमें इंजेक्शन टेजोमैक की जगह और तीसरा इसमें इंजेक्शन टेजोमैक की जगह सेफोटैक्सिम भी लगाया जाता है, जो आपको मार्केट में टैक्सिम के नाम से मिल जाएगा। और ये इंजेक्शन आठ एम जी पर के जी के हिसाब से लगाया जाता है। सो गाइस, इस तरह से CRP को कंट्रोल करने के लिए मेडिकेशंस डॉक्टरों द्वारा दी जाती है। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।